हेलो दोस्तों, आप सभी का Hare Krishna Yoga Mandir में स्वागत है। आज हम एक नई मुद्रा सीखेंगे जिसका नाम है Apan Mudra। Apan Mudra और अपान वायु मुद्रा दोनों अलग-अलग मुद्रा हैं। हम यहाँ सिर्फ Apan Mudra की बात करेंगे, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसको लगाने की विधि, तरीका सीखेंगे। दोनों हाथों को आप अपने घुटनों पे रख देंगे या चेयर पे बैठे हो तो चेयर पे भी बैठ सकते हैं, चलते फिरते घूमते जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगता है। अपने हाथ की दोनों मिडिल फिंगर यानी जो स्मॉल फिंगर के बाजू वाली है अनु अनामिका जिसको रिंग फिंगर बोलते हैं, और जो मध्यमा या जो मिडिल फिंगर है, इन दोनों के टिप को थंब के टिप के साथ ऐड करेंगे, टच करवाएंगे, जैसा कि पिक्चर में आप देख रहे हैं। ये एक हाथ से भी की जा सकती है और दोनों हाथों से भी की जा सकती है। ये सुबह में अगर आप खाली पेट करते हैं तो बेस्ट है, अदरवाइज़ कभी भी दिन में 45 मिनट्स के लिए कर सकते हैं। 15 15 15 के तीन स्लॉट्स भी कर सकते हैं। अब हम इसकी बात करेंगे। Apan Mudra को शुद्धि के रूप में भी जाना जाता है। ये बॉडी को detoxify करती है। ये शरीर के भीतर और बाहर के तत्वों को बैलेंस करती है। It purifies the body, boosting health. ये मेनली एक्सक्रीटरी सिस्टम पे काम करती है। आप जब भी इस मुद्रा का अभ्यास करेंगे तो एक बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे कि आपका कंसंट्रेशन यानी आपका जो ध्यान है वो श्वास की गति के ऊपर ही रहना चाहिए, तो आपको फ़ायदा जल्दी से होना स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों, according to Chinese philosophy, traditional Chinese medicine, उसके अंतर्गत वुड एलिमेंट जो है वो पांचों एलिमेंट में यांग है, उसका करस्पॉन्डेंस स्प्रिंग है। वुड एलिमेंट शक्ति और लचीलेपन का एक तत्व है। जब यह तत्व शरीर में मजबूत होता है तो फीलिंग्स अच्छी बनती है, अच्छे विचार आते हैं, आदर्शवाद और सहयोग की भावना आती है, व्यक्ति सोशल और एक्सपांसिव बनता है। क्योंकि Apan Mudra वुड एलिमेंट को स्टिमुलेट करती है। ये गॉल ब्लेडर और लीवर के लिए बहुत ही फायदेमंद है। जिन लोगों को Constipation है वो अगर सुबह में इसका अभ्यास ज़्यादा करेंगे तो उनको बहुत जल्दी से फ़ायदा होना स्टार्ट हो जाएगा।
और ये रूट चक्र और हारा चक्र यानी मूलाधार एंड स्वाधिष्ठान चक्र पे काम करती है, इसलिए ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट मुद्रा है फॉर स्ट्रॉन्ग हेल्थ बनाने के लिए। क्योंकि दोस्तों मूलाधार चक्र रूट चक्र है, अगर मूल चक्र मूलाधार चक्र स्ट्रांग होगा तो आपकी सारी चीज़ें स्ट्रांग हो जाएगी अपने आप बाय डिफ़ॉल्ट। मूल बंद एंड उड़ियान बंद के साथ अगर ये मुद्रा लगाई जाए तो इसका लाभ बढ़ बढ़ जाता है। ये मुद्रा Stomach pain यानी पेट दर्द, Indigestion, Diabetes, हिचकी आना, Headache यानी सर दर्द के लिए बहुत ही बढ़िया है। जिन लोगों को Piles Fissure का प्रॉब्लम है वो भी ये मुद्रा का रेगुलर अभ्यास करेंगे तो इन दोनों के निजात, दोनों प्रॉब्लम से निजात पाई जा सकती है। ये Gas प्रॉब्लम में बहुत ही अच्छी है, ये Gas को क्योर करती है, किडनी में स्टोन को हटाती है, दांत दर्द में बहुत अच्छी है, हाई बीपी को कंट्रोल करती है, कई जगह लो बीपी को भी बताया गया है। यह अधिक पेशाब और पसीने का कारण भी हो सकती है, इस बात का ध्यान देना चाहिए। अगर ये मुद्रा का आप अभ्यास करते हैं तो इससे पसीना ज़्यादा आता है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, ये डिटॉक्सीफाई करती है बॉडी को, बॉडी के सारे विष जहर को बाहर फेंकती है। तो वो जो विष होते हैं वो किस रूप से निकलेंगे? स्टूल के रूप में, यूरिन के रूप में, स्वेटिंग के रूप में। तो इस मुद्रा का रेगुलर अभ्यास करने से पसीना और पेशाब की समस्या बढ़ सकती है, इस बात का आप ध्यान देंगे। गर्भवती महिलाएं गर्भ अवस्था के दौरान करें तो नॉर्मल और इजी डिलीवरी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन उसकी कंडीशन ये है कि गर्भवती महिलाओं का आठवां महीना बिल्कुल पूरा हो चुका हो, कंप्लीट हो चुका हो, उसके बाद नाइन्थ मंथ की बिगिनिंग में, स्टार्टिंग में ये मुद्रा लगानी शुरू करनी चाहिए। वॉमिटिंग एंड डायरिया हो तो इस मुद्रा की प्रैक्टिस बिल्कुल ना करें। ये ऑर्गेन्स को स्ट्रॉन्ग करती है और यूरिन और स्टूल को रेगुलर करती है। उसके बाद Anger, यदि आपको गुस्सा ज़्यादा है और कोई mental Problem है, डिस्टर्बेंस है, तो ये उसको भी कम कर देगी। ये टॉक्सिन्स को क्लीन करती है एकदम बॉडी से, इसलिए डाइजेशन बहुत ही बढ़िया हो जाता है। ये आइज़ पे भी काम करती है, माउथ पे काम करती है, ईयर पे भी काम करती है और नोज़ के लिए भी बहुत ही बढ़िया काम करती है।
दोस्तों, गर्भाशय और पीरियड संबंधी रोग, आपको जानकारी होगी कि पृथ्वी और आकाश तत्व के इम्बैलेंस होने के कारण होते हैं। इन समस्याओं में Apan Mudra बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि Apan Mudra मूलाधार और स्वाधिष्ठान चक्र को प्रभावित करती है। इससे पेट की सारे अंग सक्रिय होते हैं और मेनोपॉज में भी ये बहुत ही हेल्पिंग है। अब जानेंगे कि इससे और क्या फ़ायदे हो सकते हैं। दोस्तों, नाभि से लेकर के पैर तक के सारे प्रॉब्लम इससे ठीक होते हैं। यानी कि आपको सीढ़ी चढ़ने में प्रॉब्लम होता है, नी में से आवाज़ें आती है और joint pain है आपको, तो ये मुद्रा आपको बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी। घुटनों में दर्द स्टार्ट हुआ है तो आप रेगुलर उसका 45 मिनट्स अभ्यास करेंगे तो आप उससे बहुत जल्दी बाहर आ जाएंगे। ये मुद्रा माइग्रेन में बहुत ही बढ़िया साबित हुई है। Knee pain, acidity, colon disease जो होती है उसमें भी बहुत ही असरकारक है। रेगुलर इसका अभ्यास करने से साधक सारी नेगेटिविटीज़ को छोड़ देता है, अपने आप उससे छूट जाती है और वो योग के प्रति जागरूक हो जाता है और अच्छी हेल्थ बनाने में कामयाब हो जाता है। इसी शुभकामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। फिर से नए वीडियो में एक नई मुद्रा को सीखेंगे। हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, प्रेम से रहिए। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, पसंद आता है तो पसंद भी कीजिए, शेयर करना तो बिल्कुल ही ना भूलें। धन्यवाद।